दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं GK के टॉप 25 MCQs, जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहेंगे। आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा। 25 में से कितने क्वेश्चंस के आंसर सही कर पा रहे हैं, अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। प्यारे दोस्तों, ये वीडियो रात में 9 बजे आती है Only Top Study YouTube channel पर, तो आप इस वीडियो को जरूर देख लिया करें। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, विश्व की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है? आंसर पता है तो कमेंट बॉक्स में बता देना। विश्व की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है? तो पहले क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा मेडिरा अमेजन की, यानी कि पहले क्वेश्चन का राइट आंसर डी रहेगा। दूसरा क्वेश्चन है, विश्व की सबसे बड़ी खाड़ी कौन सी है? विश्व की सबसे बड़ी खाड़ी कौन सी है? तो दूसरे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों मैक्सिको की खाड़ी, यानी कि दूसरे क्वेश्चन का राइट आंसर आपका बी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान चर्चित पुस्तक इंडिया फॉर इंडियंस के लेखक कौन थे? सही आंसर रहेगा चितरंजन दास जी, यानी कि तीसरे क्वेश्चन का राइट आंसर सी रहेगा। क्वेश्चन नंबर फोर है, विश्व की सबसे व्यस्त व्यापारिक नदी कौन सी है? विश्व की सबसे व्यस्त व्यापारिक नदी कौन सी है? तो क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर रहेगा राइन नदी, यानी कि फोर क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है, भारत में सबसे अधिक केसर का उत्पादन होता है। भारत में सबसे अधिक केसर का उत्पादन होता है। सही आंसर रहेगा कश्मीर में, यानी कि ए सही उत्तर रहेगा। प्यारे दोस्तों, अगर आप लोग किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप हमारी Master PDF ले सकते हैं। एक सौ सत्तर रुपये की PDF रहेगी जिसमें सारे सब्जेक्ट रहेंगे, वो भी पूरी लाइफ टाइम के लिए, आप कितनी बार भी पढ़ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Master PDF का लिंक है और व्हाट्सएप पर मेरे प्यारे दोस्तों इसका बारकोड मिल जाएगा। वैसे ये बारकोड भी सेम है, इस पर पेमेंट करके स्क्रीनशॉट भेज देना इस नंबर पे, आपको PDF मिल जाएगी। छठा क्वेश्चन रहेगा, विश्व में सबसे बड़ा मछली उत्पादक देश कौन सा है? विश्व में सबसे बड़ा मछली उत्पादक देश है दोस्तों चीन, यानी कि ए सही उत्तर रहेगा। सातवां क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय गान पहली बार कहाँ गाया गया था? भारत का राष्ट्रीय गान पहली बार कहाँ गाया गया था? सातवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा कोलकाता में, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा। आठवां क्वेश्चन है, नदियों का देश किसे कहा जाता है?
दोस्तों, नदियों का देश किसे कहा जाता है? बांग्लादेश को, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा। नौवां क्वेश्चन है, भारत में ज़्यादातर फिल्में किस दिन रिलीज होती है? तो सही आंसर रहेगा शुक्रवार को, यानी कि ए करेक्ट आंसर रहेगा। जापान की राजधानी टोक्यो निम्नलिखित में से किस द्वीप पर स्थित है? प्यारे दोस्तों, जापान की राजधानी टोक्यो निम्नलिखित में से किस द्वीप पर स्थित है? सही आंसर रहेगा होन्शू द्वीप पर, यानी कि दसवें क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, विश्व का सबसे अधिक आबादी वाला शहर कौन सा है? विश्व का सबसे अधिक आबादी वाला शहर कौन सा है? ग्यारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों टोक्यो, यानी कि राइट आंसर बी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर बारह है, विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? सही आंसर रहेगा एशिया, ए राइट आंसर रहेगा। भारत का राष्ट्रीय पेड़ कौन सा है? भारत का राष्ट्रीय पेड़ कौन सा है? सही आंसर रहेगा बरगद, यानी कि डी करेक्ट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, दुनिया का सबसे सुंदर देश कौन सा है? दुनिया का सबसे सुंदर देश है दोस्तों सिंगापुर, यानी कि ए राइट आंसर रहेगा। कौन सी बीमारी हो जाने पर इंसान आलू नहीं खा सकता है? सेशन अच्छा लगे लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ में। आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं ये वीडियो जरूर देख लिया करें। सही आंसर रहेगा दोस्तों आ, शुगर का जो पेशेंट होगा वो आलू नहीं खा सकता है, राइट आंसर सी रहेगा। सोलहवां क्वेश्चन है, कौन सा देश सौर ऊर्जा का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल करता है? कौन सा देश सौर ऊर्जा का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल करता है? सोलहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों चीन, यानी कि ए करेक्ट आंसर रहेगा। सत्रहवां क्वेश्चन है, फूलों की रानी किसे कहा जाता है? फूलों की रानी किसे कहा जाता है? सत्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा चमेली, यानी कि राइट आंसर सी रहेगा, ये आपको याद रखना है।
क्वेश्चन नंबर 18 है, विश्व में सर्वाधिक मतदाताओं वाला देश कौन सा है? विश्व में सर्वाधिक मतदाताओं वाला देश कौन सा है? तो अट्ठारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा भारत, यानी कि राइट आंसर डी रहेगा। वायुमंडलीय दाब को मापने के लिए किस यंत्र का उपयोग किया जाता है? वायुमंडलीय दाब को मापने के लिए किस यंत्र का उपयोग किया जाता है? उन्नीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा बैरोमीटर का। राइट आंसर दोस्तों बी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। बीसवां क्वेश्चन है, शेर की के पहले जंगल का राजा कौन था? शेर के पहले जंगल का राजा कौन था? तो प्यारे दोस्तों बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा हाथी, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा। इक्कीसवां क्वेश्चन है, केले के साथ क्या खाने से इंसान मर सकता है? तो इक्कीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा, देखिए केले और अंडे का कॉम्बिनेशन बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता है, तो सही आंसर अंडा रहेगा, यानी कि ए करेक्ट आंसर रहेगा। ऐसा कौन सा देश है जिसके पास एक भी आर्मी नहीं है? ऐसा कौन सा देश है जिसके पास एक भी आर्मी नहीं है? तो राइट आंसर रहेगा आइसलैंड। बाईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों डी हो जाएगा। भारतीय संविधान के किस भाग में पंचायती राज से संबंधित प्रावधान है? भारतीय संविधान के किस भाग में पंचायती राज से संबंधित प्रावधान है? प्यारे दोस्तों सही आंसर रहेगा भाग नाइन में, राइट आंसर डी हो जाएगा। ऐसा कौन सा पदार्थ है जो कभी खराब नहीं होता है? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का सही आंसर रहेगा शहद, यानी कि A is the right answer. अगला क्वेश्चन है, नोहकलिकाई जलप्रपात किस राज्य में स्थित है? पच्चीसवें क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा दोस्तों मेघालय में, यानी कि पच्चीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा। अब देखिए 25 में से आप लोगों ने सही कितने किए हैं, सबसे पहले तो अपना स्कोर बता दीजिए। विश्व का सबसे अधिक आबादी वाला शहर कौन सा है? ये एक टेस्ट क्वेश्चन है जिसका आंसर सभी को कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है। और मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप लोगों को किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए टेस्ट सीरीज लेनी है तो Only Top Study ऐप पर जाकर के आप ये टेस्ट सीरीज ले सकते हैं। बहुत ही कम प्राइस में ये टेस्ट सीरीज रखी गई है, तो एक बार विजिट जरूर करके देख लेना, टेस्ट सीरीज आपको बहुत पसंद आएगी।
Master PDF लेनी है तो इस बारकोड पर पेमेंट करिए, इस नंबर पर हमें पेमेंट का स्क्रीनशॉट भेज दीजिए, व्हाट्सएप पर PDF मिल जाएगी। अगर आपको डायरेक्टली PDF लेनी है, सारे सब्जेक्ट की PDF मिलेगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक अवेलेबल है, उस लिंक पर क्लिक करके पेमेंट करके आप PDF डायरेक्टली प्राप्त कर सकते हैं। वन सेवेंटी रुपीज़ की PDF होगी। सेशन अच्छा लगे तो लाइक शेयर करिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।